Hello and welcome everyone. Start करते हैं हम लोग हमारी ये थर्टी नाइन डेज़ की सीरीज़ जो चल रही है। आज हमारा आठवां दिन है सीरीज़ का। आज के क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। आज मैंने कंप्यूटर के और science के और जीके के क्वेश्चन में निकाले गए हैं। आप लोगों को काफ़ी कमेंट थे मेरे पास, मैंने उनको पढ़े और उसी के अकॉर्डिंग मैं बना रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं बिगर देरी के बिना सेशन की, बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन तरीके से सेशन की शुरुआत करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगता हो तो डेफिनेटली इसको आप लोग लाइक कीजिए, है ना। चलिए तो देखो, सबसे पहले यदि हम बात करते हैं एच टी एम एल, ये कंप्यूटर क्वेश्चन है, पांच फैक्ट है यहाँ पे जो एग्जाम ओरिएंटेड बताए बता रहा हूँ यहाँ पे मैं। तो एच टी एम एल का जो फुल फॉर्म होता है इसका नाम क्या होता है, एच टी एम एल। ध्यान रखना, hyper text mark of language, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है ना, तो एच टी एम एल ध्यान रखिए। कंप्यूटर मेमोरी की सबसे जो छोटी इकाई होती है जिसका नाम क्या होता है, बिट होगा, ठीक है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर को बनाने में किसका यूज़ किया गया था, वैक्यूम ट्यूब का यूज़ किया गया था। ये वाला बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना, ठीक है। वैसे सभी इंपॉर्टेंट है लेकिन ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एम आई सी आर का पूर्ण मतलब क्या होगा, मैग्नेटिक इंक का कैरेक्टर रीडर, ध्यान रखना। एफ टी पी का पूर्ण नाम क्या होगा, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जो होता है एफ टी पी का फुल फॉर्म होगा। मैंने आप लोग कल बताया था कि जो आई सी होता है, इंटीग्रेटेड जो सर्किट होती है, इस, जो इंटीग्रेटेड जो सर्किट होती है इसका थर्ड जनरेशन में यूज़ किया था, और ये जो बनी होती है किसकी बनी होती है, सिलिकॉन की बनी होती है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। अब आ जाते हैं हमारे जो science के फैक्ट है, इस पे हम लोग आ जाते हैं। किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है, ध्यान रखना। यदि पूछेगा किस धातु का सबसे गलनांक अधिक होता है तो टंगस्टन का सबसे अधिक होगा। और मैंने आपको टंगस्टन के बारे में बताया भी था कि विद्युत बल्ब, विद्युत जो बल्ब बना होता है वो किसका बना होता है, टंगस्टन का ही बना होगा। जो केतली होती है चाय बनाने वाली या तो जो पानी गर्म करने वाली, आपने मैंने बत-, पहले भी बताया था क्वेश्चन, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। ये जो एग्जाम्पल वगैरह होता है किसका होता है, संवहन का, जिसको हम कन्वेक्शन भी यहाँ पे बोलेंगे। ये वाला आठवां क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, इस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखना कि शीतकाल में हेडपम्प का पानी जो होता है गर्म क्यों होता है। मतलब ठंडी के सीजन में हम देखते हैं कि जो हेडपम्प का जो पानी होगा वो गर्म क्यों होता है। आप लोगों ने उसको देखा भी होगा, जब चलाया होगा तो गर्म क्यों होता है वहाँ पे। तो पृथ्वी का तापमान वायुमंडल के तापमान से क्या होता है, अधिक होता है, तो इस कारण से वो पानी जो होता है कैसा होता है वहाँ पे गर्म होता है। किस तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग होता है, ये वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ध्यान रखना। तो घेंघा रोग जो होता है आयोडीन की कमी के कारण होता है। ये हमारी जो ग्लैंड होती है पर्टिकुलर हमारा जो गला होता है तो वहाँ पे एक ग्लैंड होती है जिसका नाम क्या होता है, थायराइड ग्लैंड, ध्यान रखना। कौन सी ग्लैंड बताया मैंने, थायराइड। ये थायराइड जो ग्लैंड होती है सभी में पाई जाती है। जब उसमें स्वेलिंग आ जाती है तो स्वेलिंग आने के कारण क्या होता है वहाँ पे हमको बा-, अ, बोलेंगे तो वहाँ पे जो डिसीज़ होता है वो कौन सा होता है, घेंघा रोग हो जाता है वहाँ पे, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना यहाँ पे। विकासवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन जो किया था ये किसके द्वारा किया गया था, डार्विन के द्वारा यहाँ पे किया गया था, चार्ल्स डार्विन, यहाँ पे ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पे, ठीक है। तो ये तो हमारे हो गए। अब आ जाते हैं हमारे जो MPGK के क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं कि MPGK के क्वेश्चन हमारे पास कौन कौन से हैं।
देखो जो मकड़े का किला होगा, मकड़े का किला कहाँ पे है? हरदा में, ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट। हरदा लिखा है, हरदा मध्य प्रदेश का एक जिला है हरदा, इसको ध्यान रखना। अब देखो यहाँ पे महल की बात करेंगे, जो महल वेरी इंपॉर्टेंट है, तो रानी रूपमती, हिंडोला, जहाज महल, दाई महल और अशरफी महल, ये सभी के सभी महल कहाँ पे है? मांडू में है। अब इसको याद कैसे करेंगे? इस प्रकार से याद करना कि रानी रूपमती राजा अशरफी के साथ, रानी रूपमती राजा अशरफी के साथ हिलते हिलते, मतलब हिंडोला महल, और कहाँ गई? दाई महल गई। किससे गई? वो भी जहाज के साथ गई। एक बार फिर से देखो, रानी रूपमती राजा अशरफी के साथ हिलते हिलते दाई महल गई, किसके साथ गई? वहाँ पे जहाज के साथ गई। यानी इसको ध्यान रखना। एक बार फिर से, रानी रूपमती राजा अशरफी के साथ हिलते हिलते दाई महल गई, वो भी किससे गई? जहाज की गई, और कहाँ पे? वो पर्टिकुलर मांडू में है, ध्यान रखना मांडू यहाँ पे बहुत ही फेमस है। खरबूजा महल जो होगा ये कहाँ पे स्थित है? धार में है, जरूर ध्यान रखना। मंदसौर का जो किला होगा ये किस नदी के किनारे बसा है? तो किस नदी के किनारे बसा है? शिवना नदी के किनारे यहाँ पे बसा है। लाडली जो बहना योजना होगा, आपको बताया भी था यहाँ पे कि इसमें आठ हज़ार रुपये करोड़ का फंड एक प्रकार से आवंटित यहाँ पे किया गया है। और ये स्टार्ट जो किया गया था, कहाँ से स्टार्ट किया गया था? तो होशंगाबाद से स्टार्ट किया गया था। होशंगाबाद मतलब जो मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट होगा होशंगाबाद, और इसका नाम चेंज कर दिया गया है, इसका नाम नर्मदापुरम भी कर दिया गया है। तो ध्यान रखना, ये हमारे science, जीके और कंप्यूटर का क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। एक क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो लाडली बहना योजना जो चलाई गई थी, इसमें प्रति माह कितने रुपए दिए जाएंगे? एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे, दो हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे, या तीन हज़ार रुपये, या फिर चार हज़ार रुपये यहाँ पे दिए जाएंगे। तो ये पंद्रह फैक्टर मैंने आप लोगों को बताए जो वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे इसका आंसर जरूर कीजिए आप लोग, और वीडियो यदि पसंद आता है तो लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए, क्योंकि हमारी थर्टी नाइन डेज़ की सीरीज़ है। ये सीरीज़ में से ध्यान रखना है, यदि दस बारह क्वेश्चन भी आ गए तो आपकी नैया पार है यहाँ पे। वैसे आप सबसे ज़्यादा जो ये नहीं बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे इसी में से आएंगे, क्योंकि हमारी मेहनत पे भी वहाँ पे डिपेंड करते हैं हम लोग कि आप लोगों ने मेहनत की है कितनी वहाँ पे की है। भाई आप लोग मेहनत कर रहे हैं तभी तो इस वीडियो को देख रहे हैं ना वहाँ पे। ऐसा तो नहीं कि जो मेहनत नहीं करेगा इस वीडियो को देखेगा, है ना। आप मेहनत कर रहे हैं मतलब इसका मतलब क्या आप वीडियो को वहाँ पे देख रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे ही बने रहिए वीडियो के साथ और अच्छे से मेहनत करते रहिए वहाँ पे। और कोई भी आपको सजेशन वगैरह चाहिए, वैसे 20 तारीख को मैं प्लानिंग लेके आ रहा हूँ वहाँ पे कि एक महीने के प्लानिंग कैसा करना है, जो बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है। मैं तीन दिन से उस पर लगातार वहाँ पे काम कर रहा हूँ उस प्लानिंग पे, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, लगे रहिए सभी लोग। Good night.